हेलो वाइज। वेलकम टू आवर चैनल आपका KP के चैनल में स्वाजत है जी तो आज हम बात करेंगे एक डिक्यूटमेंट की जैसा आपके सामने है NLC, इंडिया द्वारा डिक्यूटमेंट निकाली गई है तो आज हम इस पर चहर्चा करेंगे और पर्द है इसमें अप्रेंटेशिप पर्दों के लिए नंबर और पोस्ट इसमें 632 है 18 जनवरी से यह जो पोस्ट है वो एक्टी में आएगी यानि कि कर से और लास्ट जो डेट है वो 31 जनवरी है जी तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरवात और आपको बताते हैं आज के टोपी के बारे में और अगर आप इस चैनल पर नए है या इस तरह की रेगुलर वीडियो चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जी तो चलिए करते हैं start NLC द्वारा recruitment निकाली गई है apprenticeship पदो के लिए आप इनके official website पर जाकि verify कर सकते हूं और जो selected candidate के लिए इस्ट है वो 19 फर्वरी को जारी की जाएगी विकेंसी के बात करें तो इसमें graduate वालों के लिए है 314 पर diploma वालों के लिए है 318 और बात करें इसमें education की जी हाँ तो इसमें जो graduate वालों के लिए आपके पास degree होनी चाहिए इंजिनिरिंग से रिलेटेड डिप्लोमा वालों के लिए डिप्लोमा होना चीज एलिमेंट फिल्ड में और जो एज है वो फिक्स है according to apprenticeship rules के according और selection की बात करें जो selection होगा वो पर जो फाइनल किया जाएगा स्टाइफन की बात करें तो स्टाइफन इसमें graduate वालों को पंदरह हजार पर मंत और डिप्लोमा वालों को बारह हजार पर मंत मिलेगा और कैसे apply करना कहां तो यह आप देख सकते हूं यह notification है यहां पर graduate वालों के according to subject wise number of seeds मतलिष टाइफन और डुरेशन यह सब दिया गया है फिर डिप्लोमा वालों के लिए सेम minimum qualification क्या है तो यह आप देख सकते हूं graduate और डिप्लोमा वालों के लिए जी उसके बाद other eligibility क्या क्या requirement होनी चाहिए फिर age का method of selection कैसे है कहां पर जाके आप form फिल अपका सकते ह आपको registration form का जो print out है वो लेना है फिल करके इस address पे आपको courier करना है तो यह आप देख सकते हैं और यह कल से active होगा कल से आपको इसे download कर सकते हैं यह print out ले सकते हैं जी तो यह थी basic detail आज की topic से related hope तो यह video आपके लिए informative रही होगी notification और website दोनों का link आपको video के end में description में मिल जाकर आप check out कर सकते हैं आज के लिए इतना ही था thank you for watching